नमस्कार। 25 दिसंबर 2023 दिन सोमवार, जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि ये साल हमारे लिए कैसा जाने वाला है। सर्वप्रथम ये साल आपके लिए काफी अच्छा जाने वाला है क्योंकि खुशियों का माहौल है और इस कहते हैं जब स्टार्टिंग अगर अच्छी होती है तो एंड भी अच्छा होगा। तो आज आपके ये खुशियों का माहौल पूरा रहेगा, मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। आप देख लीजिएगा, जहां पे पहले लोग आपको हे की दृष्टि से देख रहे थे, वही व्यक्ति लोग आज आपका सम्मान करना प्रारंभ करेंगे और ये पूरा साल आपका सम्मानित, मतलब हर जगह जिस जगह पर जाएंगे वहां पर आप सम्मानित अवश्य होंगे। इससे आप अपने ऊपर गर्व महसूस करेंगे आप, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस मत हो क्योंकि अत्यधिक चीजें भी खराब हो जाती हैं। कुटुंब की बात करें तो कुटुंब में वृद्धि का एक प्रबल योग बनता है, या शादी भी हो सकती है अथवा संतान की भी प्राप्ति इस वर्ष में आपको अवश्य होगी। भाई बहनों का प्रेम आप लोगों को अवश्य मिलेगा। अगर आप महिला हैं तो भाई का प्रेम अत्यधिक होगा, भाई के सहयोग से बहुत आगे आप जा सकती हैं, बहुत बड़े हेल्पिंग साबित होंगे इस साल में। अगर पुरुष हैं तो बहन का भी सहयोग और साथ मिलेगा जिससे आप आगे बढ़ सकते हैं। या कई बार ऐसे भी देखने को आपको मिलेगा कि हम कोई भी कार्य क्षेत्र को लेकर के भाई बहनों के साथ में मिलकर हम कोई भी कार्य को करेंगे तो सर्वाधिक सिद्ध हो जाएगा, दोनों को बेनिफिट मिलेगा। प्रॉपर्टी की बात करें तो जो प्रॉपर्टी की आपने योजना बनाई थी वो इस साल में पूर्ण होती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि कोई ना कोई अड़चन, कोई ना कोई बाधाएं आपको जरूर मिले, चाहे मकान निर्माण की बात करें या प्रॉपर्टी सेल या परचेज की बात करें, इस साल में प्रॉपर्टी से संबंधित अत्यधिक लाभ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो फिर विद्यार्थियों की बात करें तो बच्चों के लिए अगर पढ़ाई करेंगे तो भाग्य उनका बहुत अच्छा है। अगर भाग्य प्रतिशत में अगर हम बताएं तो कम से कम पिचासी प्रतिशत भाग्य उनका आज काम करेगा। ये पूरे साल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए लकी साबित होगा। थोड़ा सा मेहनत और फल ढेर सारा। अगर हम बुजुर्ग लोग हैं उनको स्वास्थ्य की बात करें तो इस साल में स्वास्थ्य में काफी अप एंड डाउन होगी और पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है। ऋण, रोग, शत्रु ये इंक्रीज होंगे, आपके बढ़ेंगे।
सावधानी बरतनी पड़ेगी और जीवन साथी के साथ में थोड़ा सा नोक झोंक रहेगा, थोड़ा सा मान सम्मान में कमियां थोड़ी सी देखने को प्राप्त होगी। अतः आपको जीवन साथी के साथ में मधुर व्यवहार आपको रखना है। भाग्य के साथ जो है कि आपका काफी अच्छा रहेगा। भगवान भुवन भास्कर को जल अर्पित करेंगे, निश्चित रूप से कि बहुत अच्छा लाभ देखने को प्राप्त होगा। संतान की तरफ से थोड़ा सा दुखी आप रहेंगे, लाभ कम स्थिति दिखाएगी पूरे साल। आप उपाय क्या करना है, पूरे साल में हर शुक्रवार के दिन अगर हो सके तो हर को करें, नहीं महीने में एक बार लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाकर के खीर का भोग लगा करके और कन्याओं को, जो छोटी छोटी कन्याएं हैं उनको खीर अर्पित करें तथा रेशमी वस्त्र इत्यादि दान करें और कुछ द्रव्य दक्षिणा दे करके उनका पैर छू करके आशीर्वाद प्रदान करें। आप देखिएगा लाइफ के हर पार्ट में किस प्रकार से जो है कि बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देता है। तो इस प्रकार से अगर करेंगे तो आपका पूरा साल काफी अच्छा जाने वाला है। नमस्कार।